Hello everyone, welcome back to knowledge for future study channel. Science के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। पहला क्वेश्चन है, अमीबा अपने भोजन का पाचन कहाँ करता है? तो करेक्ट आंसर है इसका खाद्य रिक्तिका में। खाद्य रिक्तिका में अमीबा अपने भोजन का पाचन करता है। मुख गुहा किस तंत्र का अंग है? मुख गुहा पाचन तंत्र का अंग है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। समय समय पर मलद्वार से मल का निकलना क्या कहलाता है? तो करेक्ट आंसर है इसका निष्कासन। किस अंग में अंगुलीनुमा संरचना पाई जाती है जिसे बिली कहते हैं? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो अंगुलीनुमा संरचना जो पाई जाती है वो छोटी आंत में पाई जाती है, ठीक है। किस अंग में अंगुलीनुमा संरचना पाई जाती है जिसे बिली कहते हैं? करेक्ट आंसर होगा छोटी आंत। मवेशी तीव्रता से घास निगलकर इसे कहाँ संचित करते हैं? तो मवेशी ग्रास नली में इसे संचित करते हैं। डायस्टेज एंजाइम का स्रोत क्या है? तो डायस्टेज एंजाइम ये लार से निकलता है, मुख में जो लार होती है उससे डायस्टेज निकलता है। अगला क्वेश्चन है, यकृत किसका स्रोत है? यकृत वसा में घुलित विटामिन का स्रोत है। पायसीकरण क्या होता है? पायसीकरण का मतलब है वसा का छोटे अणुओं में टूटना, इसको पायसीकरण कहते हैं। प्रोटीन का पाचन किसके द्वारा होता है? तो प्रोटीन का जो पाचन है वो प्रोटीएज एंजाइम के द्वारा होता है। प्रोटीएज, ठीक है, प्रोटीन से ही बन रहा है प्रोटीएज। जो वसा का पाचन है वो लाइपेज एंजाइम के कारण होता है, लाइपेज, ठीक है। और जो स्टार्च और मंड का जो पाचन है वो एमाइलेज के कारण होता है। तीनों ही इंपॉर्टेंट है, तीनों आपको याद रखने हैं। प्रोटीन का पाचन प्रोटीएज, वसा का पाचन लाइपेज और स्टार्च और मंड का पाचन एमाइलेज के द्वारा होता है। अमाशय में प्रोटीन पाचन का जो एंजाइम है वो है पेप्सिन। पेप्सिन जो एंजाइम है वो अमाशय से निकलता है, ठीक है। तो प्रोटीन पाचन का जो एंजाइम है अमाशय में वो पेप्सिन होता है। पित्तरस कहाँ संचित होता है? पित्तरस पित्ताशय में संचित होता है। पित्तरस किस ग्रंथि द्वारा बनता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। पित्तरस यकृत के द्वारा बनता है, लीवर के द्वारा बनता है। पाचन में प्रोटीन किस में परिवर्तित होता है? जो प्रोटीन है वो अमीनो एसिड्स में परिवर्तित होता है। ये क्वेश्चन काफी बार पूछा गया है, ठीक है। जो प्रोटीन है वो पाचन के टाइम पर।